भर्ती के बाद मेडिकल कैसे होता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अतुल मैथिल और आपके अपने YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आर्मी में आपका मेडिकल कैसे होता है, शरीर का कौन सा अंग सबसे पहले चेक किया जाता है। जो हमारे मेडिकल स्टाफ होते हैं, जिन्हें हम फौजी बोलते हैं, जो डॉक्टर होते हैं, वो शरीर का कौन सा अंग सबसे पहले चेक करते हैं और किन-किन वजह से आपको पॉइंट मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्लियर करेंगे, आपको पूरी जानकारी बताएंगे। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जो भाई चैनल को पहली बार देख रहा है, और साथ में बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर लेना। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करते हैं इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाली, क्योंकि काफ़ी भाइयों को पता नहीं होता है जो हमारा आर्मी का मेडिकल होता है, चाहे वो Relation भर्ती का हो, चाहे ओपन भर्ती का हो, चाहे आपका टीए भर्ती का हो, एक जैसे सभी मेडिकल होते हैं। ऐसा नहीं है कि Relation वालों का अलग होता है, टीए वालों का अलग होता है। तो जितने भी आपके मेडिकल होते हैं वो एक जैसे होते हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर कुछ ऐसी इमेज बताऊंगा, तो आप उनको ध्यान से देखना, ठीक है। और प्लीज़ लड़की इस वीडियो से दूर रहें, ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, आपको सेंटर के बाहर बैठा दिया जाता है। आपको एक, यानी कि पहले तो आप सेंटर में जाएंगे, सेंटर में जाने के बाद आपको एक जो हमारा रूम होता है जिसमें आपका मेडिकल होता है उसके बाहर बैठा दिया जाता है और आपसे बोल दिया जाता है कि सिर्फ आप अंडरवियर में ही रहें, ठीक है। बाकी के अपने जितने भी कपड़े हैं वो अपने बैग में रख लें, ठीक है। बैग में रखने के बाद दोस्तों आपको एक टोकन मिलता है आपके नाम पर, यानी कि आपके हैंड पर एक टोकन नंबर लिख देते हैं जो भी आपका सीरीज़ वाइज चलता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको एक लाइन में खड़ी कर लेते हैं। आपके जैसे ग्रुप बनता है, जैसे कि 10 बच्चे या 20 बच्चे या 30 बच्चे, ठीक है। आपके सामने मेडिकल स्टाफ होता है जो आपका मेडिकल करता है, ठीक है। आपको वो बताता रहता है कि आपको ये करना है, ये करना है, उसके बाद ये करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले वो आपके हैंड चेक करेंगे, ठीक है, टेढ़ा तो नहीं है, कि कोई परेशानी तो नहीं है, ठीक है। और फिर जैसे कि मैं यहाँ पर आपको ये इमेज दिखा रहा हूँ, ये एक भाई की इमेज है। इसमें अगर आप भाई का हैंड देखेंगे वो हल्का सा ऊपर है, ठीक है। और इसे आप कैसे रिमूव कर सकते हैं, जैसे कि अब इसने फ़ोटो आप जो आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है, इसने इस हिसाब से कर लिया, तो आपको इस हिसाब से अपने जो पॉइंट रिमूव करने हैं, ठीक है। फिर दोस्तों आपकी वो उंगली चेक करेंगे कि आपकी कौन सी उंगली टेढ़ी है, जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये सेकंड स्टेप है जो वो चेक करते हैं, ठीक है। अगर आपकी उंगली टेढ़ी है तो उन्हें आप कवर करें, जो मैं आपको नेक्स्ट भी या नेक्स्ट स्क्रीन में दिखाने वाला हूँ। आपको उस हिसाब से उंगली कर लेनी है कि उनको पता नहीं चले जो हमारी उंगली वो टेढ़ी है, ठीक है। क्योंकि मेरी भी उंगली एक टेढ़ी थी पर मैंने वो अपनी कवर कर ली, पॉइंट नहीं बना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपकी वो यानी कि आपके जो हाथ हैं मुट्ठी, उनको वो भिजवाएंगे और बोलेंगे कि इनको 1 या 2 मिनट के लिए ऐसे ही रहने दो। अगर आपके हाथों में पसेब बन गया तो दोस्तों उस पर आपको पॉइंट मिल जाता है, क्योंकि ये पसेब वाला पॉइंट बहुत कम ही टूटता है, ठीक है। तो आपसे वो कभी भी बोले कि आपको अपनी मुट्ठी बंद करनी है तो आपको ढीले से बंद करनी है, जिससे आपका जो हाथ में पसीना ना आए, जिससे पसीना आने की वजह से आपको पॉइंट मिलता है, ठीक है। जो आप हमारी नॉर्मल पिक्चर देख ही रहे हैं साइड में, ठीक है, इस हिसाब से ओके। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ टैटू के बारे में। अगर आपके आपके जो हैंड में टैटू है, कहाँ कहाँ पर जो टैटू वैलिड है, ठीक है। एक तो दोस्तों आपके जो आपका हाथ है, जो आपकी हम इसे हथेली बोलते हैं, एक तो दोस्तों यहाँ पर वैलिड है जो आप स्क्रीन वन और स्क्रीन टू में देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक कोहनी तक आपका जो टैटू वैलिड है, उससे ऊपर कहीं भी शरीर में आपका टैटू है उस पर आपको पॉइंट मिलता है। और दोस्तों ये पॉइंट बहुत ही मुश्किल से टूटता है, ठीक है। और पॉइंट देने का नतीजा ये होता है कि दोस्तों अगर आपका कोई भी, जैसे कि मान लो कि ओम का टैटू नहीं है और आपके जैसे कि मैं यहाँ पर आपको स्क्रीन में दिखा देता हूँ कुछ ऐसे टैटू जो वैलिड हैं और जो वैलिड नहीं है, ठीक है। जैसे कि ओम का टैटू आपके हैंड पर है कोहनी से ऊपर, तो दोस्तों वो चल जाएगा, ठीक है। अगर इस प्रकार से जो इस प्रकार का टैटू है ये भी चल जाएगा। और कुछ मैं ऐसे टैटू आपको दिखा देता हूँ जैसे कि ये जो ये किसी भी धर्म को नहीं डिपेंड करता है, यानी कि दर्शाता है, तो ये टैटू दोस्तों वैलिड नहीं है, ठीक है। ये ये भी टैटू वैलिड नहीं है और जो नेक्स्ट टैटू आप देख रहे हैं ये भी टैटू वैलिड नहीं है, ठीक है। इसके ऊपर आपको पॉइंट दे दिया जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपकी नौकनी चेक करते हैं, ठीक है। आपके पाँव, अगर आपके पाँव ठीक है, आपके पाँव में गैप नहीं है, अगर गैप है तो कितना है, तो उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखोगे नॉर्मल हमारा जो बीच सेंटर में है इस हिसाब से होने चाहिए, ठीक है। अगर ज़्यादा गैप है तो उनको आप कवर करें। मैं यहाँ पर आपको नेक्स्ट पिक्चर दिखा देता हूँ, ये रही। अगर आपके पाँव में गैप है तो उसको हल्का सा अपनी ओर यानी कि खींच लें उनको, जिससे जो गैप है वो कम हो जाए। अगर आपके पाँव में गैप नहीं है, टच टच हैं, तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको मेडिकल से एक डेढ़ दो महीने पहले अपने पाँवों को बीच में तकिया रख के यानी कि बांध लेना चाहिए, ठीक है, जो आप हमारी वीडियो में देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊं तो आपकी नाक को चेक करते हैं कि आपकी जो नाक की हड्डी टेढ़ी तो नहीं है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी नाक की जो हड्डियों के बारे में आपको देखने को मिलेगा, नॉर्मल कौन सी है और किस हिसाब से आपकी हड्डी में जो नाक में परेशानी कर रही है आपको, जिसको आपको पॉइंट मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप अगर देखोगे नॉर्मल सिर्फ यही है फर्स्ट वाली, बाकी की आपको पॉइंट मिल सकता है अगर जो आर्मी स्टाफ होते हैं जो मेडिकल करते हैं, अगर उन्होंने ध्यान से चेक किया तो, ठीक है। वैसे जो रिलेशन वाले हैं वो थोड़ा सा इतना ध्यान से चेक नहीं करते हैं, बाकी बहुत नॉर्मल करते हैं, पर कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत अच्छी तरीके से करते हैं। नेक्स्ट पिक्चर जो देखोगे आप हमारे स्क्रीन पर, यहाँ पर भी दोस्तों आप देखेंगे कि नाक टेढ़ी है, ठीक है। इस हिसाब से अगर आपकी नाक हुई तो वो वहीं पर आपको पॉइंट बना के मेडिकल में अनफिट करके बाहर कर देगा, ठीक है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके कान चेक किए जाते हैं, आपके कान का पर्दा ठीक है आपके। और मैं आपको एक सुझाव देता हूँ, आप कभी भी मेडिकल से पहले अपने कानों की सफाई अच्छी तरह करवा लें, ठीक है। आप अपने कानों की सफाई करवा के जाएं, ठीक है, और बाकी कोई दिक्कत नहीं है। और जिस भाई का ऑपरेशन हुआ है, अगर वो आपसे पूछे कि आपका कान का ऑपरेशन हुआ है, तो मेरी आपसे यही राय है कि उनसे मना कर दें, नहीं हुआ है, ठीक है, कि नहीं सर मेरा कोई कान का ऑपरेशन नहीं हुआ है। अगर आपने बता दिया तो दोस्तों आपको पॉइंट मिल जाएगा और वो पॉइंट वो नहीं तोड़ेंगे, आपको अनफिट कर देंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर आपके दांत चेक किए जाएंगे कि आपके दांत सही हैं, आपके दांतों में कीड़ा तो नहीं लगा हुआ है, जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं। दोस्तों आप अपने दांतों की भी, अगर किसी भाई के दांत में कीड़ा है तो वो सफाई करवा के ले जाए। अगर आपको पॉइंट मिल जाता है तो मैं आपको एक सुझाव देता हूँ कि कुछ ऐसे जो आर्मी में होते हैं वो दस एक हज़ार रुपये लेते हैं, बाकी आपका जो एक दो पॉइंट होता है उसे रिमूव कर देते हैं, ठीक है। ये आपको मैं सिर्फ जानकारी के लिए बता रहा हूँ, मुझे कंफर्म है नहीं, बाकी एक दो आपको ऐसे मिल ही जाते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपकी आंखें चेक की जाती हैं कि आपकी आंखें एकदम सही हैं। आपके सामने कुछ ऐसे यानी कि पोस्टर लगा होगा, उसमें आपको लिखा होगा T E P C O, तो आपको एक आंख बंद करके और एक आंख खुली रख के आपको बताना है। और अगर आपको पॉइंट नहीं मिला तो अच्छी बात नहीं। इस जो मेडिकल में जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें दोस्तों काफ़ी बच्चों को पॉइंट मिलता है, ठीक है। और यहाँ पर फिर आपको एक बुक सी मिलती है, उसमें आपको देखना है कि इसमें क्या लिखा है, जैसे कि आप बता सकते हैं कमेंट करके इसमें क्या लिखा है। और नेक्स्ट में दोस्तों आप हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें आपके सामने काफ़ी हैं जिनमें काफ़ी संख्या लिखी हुई है, जैसे कि मैं आपको बता दूं पाँच तीन पंद्रह चौहत्तर पाँच पंद्रह, ठीक है, उस हिसाब से। और नेक्स्ट जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं। फिर उसके बाद दोस्तों आपको एक अलग कमरे में लेके जाते हैं, ठीक है। उस कमरे में दोस्तों आपसे बोलते हैं कि सिर्फ आप अपना जितने यानी कि बीस या तीस बच्चे बुलाते हैं और वो आपको यानी कि मैं आपको बताऊं तो इस हिसाब से जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं वो खड़ा कर लेते हैं, ठीक है। उसमें दोस्तों आपके कुछ प्राइवेट पार्ट चेक होते हैं, ठीक है या नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है टॉर्च टॉर्च से, ठीक है। और उसके बाद फिर आपको मुड़ने के लिए बोलेंगे और फिर ये जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं इस हिसाब से वो चेक करेंगे कि आपको कोई परेशानी तो नहीं है, आपको कोई घाव तो नहीं है, यानी कि आपको कोई बवासीर तो नहीं है, ठीक है। और वो आपके यहाँ पर जो लिंक के नीचे आपके दो पार्ट होते हैं उनको भी अच्छी तरह चेक करेंगे, यानी कि दबा के देखेंगे, ए यानी कि किसी भाई के एक तो है नहीं, दोनों ही हैं इस हिसाब से। तो दोस्तों आपके इस हिसाब से मेडिकल होता है और जिसका मेडिकल फिट हो जाता है वो आगे एग्ज़ाम में बैठता है और जिसका अनफिट हो जाता है उसको री मेडिकल के लिए भेजा जाता है, जिसमें उसको पॉइंट मिलता है और जिसमें उसको पॉइंट मिलता है वो दोबारा मेडिकल होता है। अगर वो फिट हो जाता है तो फिर से वो एग्ज़ाम में बैठेगा, यानी कि एग्ज़ाम में जाएगा। अगर उसको पॉइंट नहीं टूटा है तो दोस्तों उसे वहीं से बाहर कर दिया जाता है। तो दोस्तों इस हिसाब से मेडिकल आपका होता है और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छी रही होगी, मुझे आशा करूंगा, क्योंकि मैंने आपको एक एक स्टेप अच्छी तरीके से समझाएं जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं किस हिसाब से सबसे पहले क्या होता है और एंड में क्या होता है और आपको कैसे रिमूव करने चाहिए।
तो ये आपके लिए वीडियो बहुत अच्छी थी, उम्मीद करूँगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।